हर हर महादीव आप सोच रहे होंगा कि मैंने आज अपना वीडियो ऐसे ही शुरू किया है तो मैं आपको बता दू जो आज का वीडियो है वो टोटली किदारनाथ के उपर केंद्रित है इसलिए मैंने अपने वीडियो के शुरुवात इस तरीके से की वैसे यह सब साइड में रखते हैं इस प्रिया पांडी साइनिंग एन आज मैं आपको बताऊंगे कि अगर आप केदारनाथ चाहते हैं तो आप अपनी प्लैनिंग कैसे कर सकते हैं आप कैसे ट्रैवल कर सकते हैं कैसे वहाँ पर जाकर रह सकते हैं हर एक जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूगी सबसे पहले मैं आपको बता दू कि केदारनाथ के इस साल गेट खुलने वाले हैं 6 माई को 2 माई को अक्षित रित्या के एक दिन पहले उखी मट से पाल की उठाई जाएगी और 6 माई को सुबच 6 पचकर 25 मिनट पर केदारनाथ के गेट खोल दिये जाएगे तो चलिए अब शुरू करते हैं अगर आप केदारनाथ जा रहे हैं और आप मुंबई में बेस्ट हैं सबसे पहले आपको बैनवाट ओमिनस से ट्रेन मिल जाएगे जो आपको हरी द्वार छोड़ देगी हरी द्वार जो स्टेशन है वो बहुत ही इंपोर्टन स्टेशन है क्योंकि सोन प्रयाग जाने के लिए आपको वहाँ से बसे मिल जाएगी अगर आपको डिरेक्टली ट्रेन नहीं मिलती है मुंबई से या फिर कोई भी अधर पार्ट ओफ इंडिया से हरी द्वार के लिए तो आप देली चा सकते हैं देली से बहुत सारी बस फैसिलिटीज है और कैप फैसिलिटीज भी एविलेबल है जो आपको हरी द्वार ड्रॉप करेगी अगर जब आप हरी द्वार पहुत चाते हैं अगर आपका group है तो आप पहले से ही कोई गाड़े book कर लें अगर आपका कोई भी group नहीं है तो वहाँ पर बहुत सारी travel agencies है जैसे कि वहाँ पर जाकर आप cap book कर सकते हैं वहाँ पर buses भी चलती है बसस जो होती है वो काफी cheap होती है तो उसमें भी government buses होती है और private buses होती है लेकिन इसमें ज़्यादा fair का difference नहीं आता है लेकिन अगर आप cap करते हैं तो cap के rate 10,000 से लेके 12,000 रुपे single journey के होते हैं इसके अलावा जो bus के rate होते हैं वो 500-600 रुपीस per person होते हैं तो यह तो रही traveling की बात अब हम बताते हैं कि सोन प्रयाग से आपको आगे कैसे जाना है आप एक बार सोन प्रयाग पहुच गए तो वहाँ पर hotels काफी available है आप पहले से भी booking कर लेंगे तो काफी अच्छा होगा अगर आपने booking नहीं की है तो आप वहाँ पर जाकर book कर सकते हैं लेकिन जो मैं आपको एक बात बता दू कि अगर आप हरी द्वार से सोन प्रयाग आ रहे तो आपको सुबह सुबह ही buses मिलेगी क्योंकि afternoon के बाद जो bus service होती है और जो गाड़ी की service होती है वो सुन प्रयाग के लिए बंद कर दी जाती है क्योंकि घाट का रास्ता है इसलिए ये services बंद कर दी जाती है आप एक बार सुन प्रयाग पहुच गए तो आप वहाँ पर rest कीजिए थोड़ा अपने body को acclimatize कीजिए second day early morning आप अपना track शुरू कर सकते है केदारनाथ के लिए केदारनाथ का track शुरू करने के लिए सबसे पहले आपको जाना पड़ता है गौरिकुंद अगर आपने अपनी personal vehicle भी carry की है तो भी आपको वो सुन प्रयाग में पाक कर देना होता है because वहाँ पर जो लोग होते हैं उनकी गाड़ी हमें युस्तमाल करनी होती है जिसका rate होता है 30 रुपीज पर परसन और वो आपको गौरिकुंद तक छोड़ देते हैं गौरिकुंद वो place है जहां से असल में केदारनाथ का track शुरू होता है गौरिकुंद में नदी बहती है आप उसका मजा ले सकते हैं वहाँ पर गौरिजी का मंदिर है उसका दर्शिन कीजिए और अपना केदारनाथ का track शुरू कीजिए बस इतना ध्यान रखे कि आप बहुत ही early morning यानि 4.35 को अपना track शुरू कर दे ताकि evening होने के पहले केदारनाथ के कपाट बंध होते हैं हर रोज 6-7 बजे के बीच में उसके पहले आरती होती है तो आप इतना जरूर ध्यान दे कि आप इस आरती के पहले पहुचे ताकि आपको दर्शिन भी मिल जाए और आरती भी ले सकें आप क्योंकि आप इतना दोर track करके जाने वाले हैं यह जो केदारनाथ का total track है वो है 16 km का लेकिन जब हम गए थे तो एक problem यह हुई कि जो लोग थे वहाँ पर उनसे हमने बात किया तो हमें पता चला कि जो पुराना रास्ता था आपदा के पहले वाला वो 16 km का था लेकिन जो अब दया रास्ता बना है वो करीबन 22-23 km का है जब आप track करते हैं तो आपको समझ में आएगा पानी की चिंता नहीं कर सकते क्योंकि पानी आपको हर जगे ज़रने हैं तो पानी आपको मिलता रहेगा हर जगे आप उसको फिल कर सकते हैं रिफिल कर सक है क्योंकि किसी की महनत होती है वो पुरा नीचे से लेकर उपर जाते हैं आपको करीबन ये ट्रेक करने के लिए अगर आपकी स्पीड अच्छी है करीबन 7 घंटे लग जाएंगे लेकिन अग जब हम ट्रैवल कर रहते तो हमने सुबेश 6 बजे हमारा track शुरू किया था सब का इंतिसार करते हम पहुंच गए रात के साड़े साथ बजे हम उपर पहुंचे थे तो इतना समय अगर आप नॉर्मल स्पीड से चड़ रहे हैं तो आपको लगेगा उधर जाने के लिए आपको डिफरेंट डिफरेंट चीजे भी है जो आप ले सकते हैं सबसे पहले आप कुपाल की का उप्षिन है जो आठ हजार चे लेकर बारा हजार रुपए पर परसन लेता है इसकी अलावा आपको जो है सोविसिस वो है घोडा और खचर की उनके रिए पच्छे सौ तक होते हैं पर आप बार्गेन कर सकते हैं गवर्मेंट का रीट है पच्छे सो अगर उस तो आपको सून प्रयाग से 15 किलोमेटर पहले ही फाटा करके एक जगा है वहाँ पर उतर जाना होता है इसकी बुकिंग जो होती है हेलिकॉप्टर की वह आप पहले से ही करके रखें क्योंकि यहाँ पर मोनोपुली चलती है यहाँ पर एजेंट पहले से ही ब्लॉक करके रेट होते हैं 6,000 रुपए लेकिन आप जब इसी एजेंट के थ्रू करवाते हैं तो रिटोन जोनी के आपके रीट हो जाते हैं 8,000 रुपए जो हेलिकॉप्टर बुक करने के लिए लिंक है गवोर्मेंट की वो मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में मेंशन की है और आप यहां जब आप उपर जाते हैं तो वहां पर बहुत डिफरेंट स्टे होते हैं या तो आप वहां पर होटेल्स में रहें लेकिन पीक टाइम पर होटेल्स के रीट्स जो होते हैं वो काफी हाई होते हैं विकास पब्लिक बहुत जादा होती है इसकी अलावा वहां पर आपको डॉ जब आप उपर पहुच गये हैं तो वहां पर एक बेस केम्प एरिया आता है जहां पर घोड़े और खचर यह सारी चीजी रुख जाती है वहां से आपको पैदल रास्ताताय करना होता है मंदिर तक का जो की एक से देड़ किलोमेटर होता है वहां पर गवर्मेंट होटल्स भ कर दी है लेकिन मैं आप से एक ही बात बताना चाहूंगे कि अगर आपकी दार्नाच जा रहे हैं तो पहले से प्रायर बुकिंग करके रखें क्योंकि जब वहां पर गर्दी बढ़ जाती है तो जो बुकिंग पहले से होती है उसको भी कैंसल कर दिया जाता है इसलिए आप ही तैयार रहें क्योंकि वह लोग वहां पर अगर अगर आप सबसे इंपोर्टिंट जो है वह मिलेगी बाबा की आर्थी जो कि बहुत ही अच्छी होती है आपको आर्थी इंजोई कर सकते हैं इसके बाद गेट बंद कर दिया जाता है उस तो आप वहां पर किसी जहां पर आपने जो होटेल लिया है वहाँ पर रेस्ट कर सकते हैं Earl to morning वहाँ पर सुबेh 4.30,4 बजे ही गेट खोल दिया जाते हैं वहाँ पर पूजा होती है सुबेh आरथी नहीं होती है सुबेh सिर्फ पूजा होती है उसके बाद लाइन लगना शुरू हो जाती है तो depends कर पर जाके लाइन लगाए और फिर आपको दर्शन बहुत ही अच्छे से मिल जाएगा वहां पर की जो खुबसूरती है के दारनाथ की बहुत ही आवडने निया है क्योंकि एक तो दोनों तरफ से होते हैं बर्फ के पहाड और बीच में जो इंटरलोकिंग सिस्टम से बना है के दारनाथ वो काफी सुन्दर है इसके अलावा वहां पर मंदिर के पीछे ही एक भीम शीला करके बहुत बड़ा पत्थर है तो ऐसा कहते हैं कि जब 2014 में आपदा आई थी उस वक्त जो पत्थर नीचे आया था उससे कहते हैं भीम शीला और उसके वज़े से जो पानी आ रहा था उसने उसको डिवाइड किया और फिर पानी सेपरेट होगा मतलब डिवाइड जब हुआ तो पानी का बहाब दो अलग जया जाने लगा जिसके वज़े से मंदिल बची थी और मंदिल में जो लोग वहां पर चा के ठहरे थे वह भी बचे थे ये सारी बाते सुनकर बहुत अजीब लगता है क्योंकि 2014 में लेकिन लोगों ने वह सारी जीजे सही है तो वह सारी चीजे भी है फिर उसके बाद आप कोशिश करें कि जितना जल्दी आपका दर्शन हो जाए कि दार्माद का आप महां से दिस्सेंद करना शुरू कर दे ताकि आप अधीरा होने के पहले नीचे गौरिकुन पहुत चाहें वैसे तो गौरिकुन में गाड़िया चलती रहती हैं इसकी अलावा जब आप उपर जा रहे हैं और आपके पास समय जादा है तो वहां पर एक से देड़ किलोमेटर के दूर पर ही भैरवनाद का मंदी है उसका दर्शन कर सकते हैं भैरवनाद के अलावा आप वैशी की तलाब का भी ट्रेक कर सकते हैं जिसके लिए आपको एक दिन का स्टेर उपर बढ़ाना अलावा आपको कोई भी अगर इंफोर्मिशन चाहिए कि दारनाद के रिलेटेड आप मुझे कॉमें सेक्षिन में पूछ सकते हैं फिलहाल इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही आप हमारे चानल पर अगर नए है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजेगा दिस इस प्रि